Hello everyone, welcome to Careersinfo dot in. स्वागत करती हूँ आपका करियर इन्फो में। यहाँ पे ATOMIC ENERGY CENTRAL SCHOOL से रिक्रूटमेंट आई हुई है, जो कि UCIL का ही एक जो है डिपार्टमेंट है और इसमें जो है स्कूल टीचर्स की रिक्रूटमेंट है और फ्रेशर्स भी इसमें अप्लाई कर सकते हैं। अच्छी बात यह है PGT, TGT, PRT के लिए रिक्रूटमेंट है। सैलरी पैकेज भी काफ़ी अच्छा है और ये नोटिफिकेशन जो मैं आपके साथ शेयर करूंगी वो इसकी वेबसाइट पर भी अवेलेबल है, तो आप वेबसाइट से सीधे डायरेक्टली डाउनलोड कर सकते हैं। वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मैं वेबसाइट की लिंक भी दे दूंगी, वहां से इजीली आप जाकर देख सकते हैं। इसके अलावा आप टेलीग्राम चैनल से इस नोटिफिकेशन को देख सकते हैं, मैंने वहाँ पे भी शेयर कर देती हूँ, तो वहाँ से भी आप डायरेक्टली देख सकते हैं। दोनों की ही लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, तो वहाँ से आप टेलीग्राम चैनल को ज़रूर ज्वाइन करिए। ठीक है, तो चलिए देखते हैं वैकेंसी कहाँ से आई हुई है। वैकेंसी शेयर करने से पहले एक रिक्वेस्ट है आपके साथ, यदि आपने चैनल को अभी अभी विजिट किया है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और लाइक करना बिल्कुल मत भूलिए। तो चलिए देखते हैं वैकेंसी कहाँ से आई हुई है। ये वैकेंसी परमाणु ऊर्जा केंद्र विद्यालय जादूगोड़ा से आई हुई है। जादूगोड़ा जो है वो झारखंड में है और यहाँ पर आप देख सकते हैं रिक्रूटमेंट चार अप्रैल को पब्लिश हुई है। Engaging teachers on contract basis in A E C school Jadugoda centre centre for academic year 2022 to 23 के लिए है। It is propose to conduct walk in walk in written test होगा पहले एंड then उसके बाद आप उसमें सेलेक्ट होंगे तो आपका इंटरव्यू होगा। तो यहाँ पे engaging teachers on contract basis against the leave regular vacancies that may arise during the इस सेशन के लिए 2022 टू 23 के लिए। अब यहाँ पे इस तरीके से दिखा रहा है कि पोस्ट जो है PGT, TGT, PRT के लिए वैकेंसीज़ हैं। सैलरी पैकेज यहाँ पे जो है 27,500 PGT teachers के लिए है और यहाँ पे पर पीरियड के लिए के अकॉर्डिंग भी आपको सैलरी दिखाई गई है, जो कि ये पे करेंगे। पर डे आपकी फाइव पीरियड्स होंगे और पर पीरियड 220 रुपीज़ आपको पे करेंगे। यहाँ पर 40 एज तक के लिमिटेशन रखी गई है, 40 एज तक के कैंडिडेट्स इसमें अप्लाई कर सकते हैं। TGT के लिए 35 ईयर्स है और PRT के लिए 30 ईयर्स है। TGT में भी कंसोलिडेटेड सैलरी बनेगी जो कि 26,250 रुपीज़ है एंड यहाँ पर भी पर डे आपको फाइव क्लासेस लेनी होंगी और जिसमें 210 रुपीज़ जो है आपका जो है पर डे पर पीरियड के अकॉर्डिंग सैलरी बनेगी। और PRT के लिए भी 170 रुपीज़ के अकॉर्डिंग आपकी सैलरी बनेगी जो कि 21,250 रुपीज़ होगी। यहाँ पे एजुकेशनल क्वालिफिकेशन दिया हुआ है जो कि मास्टर्स होनी चाहिए आपका 50% मार्क्स के साथ एंड उसके बाद आपका बीएड होना चाहिए।
इसके अलावा यहाँ पर ये सब्जेक्ट्स दिए हुए हैं PGT English, PGT Hindi, PGT history, PGT economics के लिए रिक्रूटमेंट है और बीएड होना चाहिए, ये चीज़ मैंने आपको पहले बता दी, ठीक है। कंप्यूटर का नॉलेज होना चाहिए एंड इंग्लिश की आपकी जो है प्रोफिशिएंसी इन इंग्लिश मीडियम में आपकी होनी चाहिए। टीजीटी के लिए भी बैचलर्स आपका फिफ्टी परसेंट मार्क्स के साथ होना चाहिए और बीएड होना चाहिए। इसमें टीजीटी इंग्लिश होना चाहिए आपका। यहाँ पे आप देख सकते हैं सीटेट जो है एल मैंडेटरी कर दिया है, तो सीटेट होना चाहिए। इसके अलावा सोशल साइंस के लिए भी सीटेट है जो कि पेपर टू आपने क्लियर किया हो। और टीजीटी हिंदी संस्कृत के लिए रिक्रूटमेंट है, टीजीटी मैथ्स फिजिक्स के लिए और टीजीटी बायोकेमिस्ट्री के लिए, ठीक है। और यहाँ पे ये सारी चीज़ें डिटेल में दी गई हैं। इसके अलावा ये टीजीटी पीईटी टीचर के लिए जो कि मेल फीमेल दोनों के लिए होगा, उसके भी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया दिया हुआ है। टीजीटी स्पेशल एजुकेटर के लिए भी दिया हुआ है क्राइटेरिया, तो इसे आप ज़रूर रीड करिए। पीआरटी के लिए भी यहाँ पे दिया हुआ है, सीनियर सेकेंडरी होना चाहिए फिफ्टी परसेंट मार्क्स के साथ एंड इसके अलावा आपका बीएड या डीएड होना चाहिए, इक्विवेलेंट होना चाहिए और पेपर वन आपका सीटेट का क्लियर होना चाहिए। पीआरटी म्यूज़िक के लिए भी रिक्रूटमेंट है यहाँ पे, तो ये सारी चीज़ें डिटेल में दी हुई हैं। यहाँ पर एज रिलैक्सेशन दिया हुआ है, देख सकते हैं आप। Five year S C S T के लिए, ओबीसी के लिए थ्री ईयर एंड वुमेन के लिए ten year and physical handicapped के लिए as per the government Indians norms के अकॉर्डिंग होगा, ठीक है। अब यहाँ पे इसके स्केड्यूल जो दिया हुआ है वो रिटन टेस्ट के लिए और स्किल टेस्ट के लिए कब कब है, तो ये टोटल जो है एलेवेंथ ऑफ अप्रैल से लेके आपका थर्टीन थर्टीनथ ऑफ अप्रैल तक इंटरव्यूज़ होंगे, सॉरी रिटन टेस्ट होंगे। और यहाँ पे स्किल के लिए भी यहाँ पे साथ में दिया हुआ है। तो मॉर्निंग शिफ्ट में जो है आपका रिटन टेस्ट हो जाएगा एंड आफ्टरनून वाला जो होगा उसमें आपके स्किल टेस्ट के लिए रखा जाएगा, ठीक है। इसके अलावा ये आपका वेन्यू दिया हुआ है एंड यहाँ पर आप ग्यारह तारीख को जो है पीजीटी के लिए होगा, टीजीटी के लिए भी ग्यारह तारीख को है, पीआरटी के लिए भी, पीआरटी म्यूज़िक के लिए भी ग्यारह तारीख को आपका रिटन टेस्ट होगा एंड टीजीटी के लिए ट्वेल्व बारह अप्रैल को होगा और पीआरटी के लिए तेरह अप्रैल को रखी गई है डेट। तो इसके अलावा जनरल इंस्ट्रक्शंस दिए गए हैं आपको, all degree diploma should be from a recognise institute से होना चाहिए। ये सारी चीज़ें दी हुई हैं, तो इसे आप अपने अकॉर्डिंग ज़रूर रीड करिए। ये एड्रेस दिया हुआ है डिटेल में, तो आप इसे नोट डाउन कर लीजिए या स्क्रीनशॉट ले लीजिए और आप नोटिफिकेशन तो डाउनलोड करेंगे ही, तो उसमें आपको ऑलरेडी मिल जाएगा, ठीक है। तो ये पूरी अपडेट दी हुई है। इसके अलावा कोई भी यदि क्वेरीज हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में आप पूछ सकते हैं, मैं उसका रिप्लाई ज़रूर देती हूँ। चैनल को यदि आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और लाइक करना बिल्कुल मत भूलिए। वीडियो को एंड तक देखने के लिए थैंक यू सो मच.